हाँ।
कोऑर्डिनेशन भी चुनौती है, कॉन्फिडेंस भी चुनौती है, और मुद्दों को नहीं उठाना और नॉन एक्टिव स्टेज में होना ये ये बहुत चुनौती।
हाँ। बहुत चुनौती है, बहुत चुनौती है।
तो विजय जी, लड़ाई में INDIA गठबंधन कहां दिख रहा है अब आपको? और क्योंकि मैं ये सारे स्टेट्स का तो हम जिक्र कर रहे हैं, चलिए बिहार मान लिया, बंगाल में स्ट्रैटेजिकल मूव है, उसको भी किनारे रख दीजिए, उत्तर प्रदेश में पेंच फंसा है, महाराष्ट्र पर बाद में आऊंगी, लेकिन दक्षिण में INDIA गठबंधन जितना बना था उतना का उतना इंटैक्ट है। तो ये लड़ाई उत्तर बनाम दक्षिण और ईस्ट, अगर मैं बिहार को मान लूं, और वेस्ट, कहां खड़ी है इस समय 2024 की लड़ाई?
नहीं, दक्षिण भारत को यदि अलग करें उत्तर भारत से वो ठीक है, लेकिन वो तो 130 सीटें हैं और वहाँ जो क्षेत्रीय दल हैं INDIA गठबंधन के वो मजबूत स्थिति में है, उसमें कोई बहुत नुकसान होता हुआ मुझे नहीं दिख रहा।
जी।
लेकिन अभी हमारे सारे विद्वान मित्र हैं, विनोद जी हैं, शीतल जी, शीतल जी बहुत बारीक नज़र रखते हैं, शरद जी है, शरद जी उत्तर प्रदेश को ध्यान रखते हैं। मुझे ऐसा याद आ रहा है कि डॉक्टर जो है वो आपको देख रहा है, चेकअप कर रहा है, उसने कहा कि कोलेस्ट्रॉल आपका ठीक नहीं है, एलएफटी जो है वो ख़राब दिखाई दे रहा है, केएफटी भी ख़राब है, यानी किडनी थोड़ा सा ठीक से काम नहीं कर रही है, बीपी आपका बहुत बढ़ा हुआ है और लंग्स जो है ना बहुत वीक हो गए हैं, हार्ट में ब्लॉकेड आपके पास दिखाई दे रहा है और पैरों में आपका आर्थराइटिस है, बाकी आप ठीक हैं, हेल्दी हैं।
जी। जी।
तो वैसा ही INDIA ब्लॉक है कि वेस्ट बंगाल में ममता जी नाराज हैं, बिहार में जो है nitish kumar जी चले गए हैं, उत्तर प्रदेश में अखिलेश जी नाराज रहते हैं, पास रहते हैं, दूर रहते हैं, वैसा है। या इसको एक मोहब्बत की तरह से देख लें कि मेरी और उनकी मोहब्बत है। मोहब्बत में क्या है कि सबसे पहले बैठते हैं साथ में, फिर चाय पीते हैं, फिर खाना खाते हैं, फिर खाना खा को शेयर करते हैं, फिर बातचीत शेयर करते हैं। तो अभी क्या हो रहा है, अभी हम बातचीत शेयर नहीं कर रहे, खाना भी साथ नहीं खा रहे, खाना भी शेयर नहीं कर रहे, खाने पर साथ बैठ भी नहीं रहे, चाय भी नहीं पी रहे, और जब बैठते हैं तो दो किनारों पर अलग अलग बैठ रहे हैं, अलग अलग मुंह करके।
ये कोई मजबूरी है, ये कोई मजबूरी है, हाँ, नहीं, ये कोई मजबूरी है विजय जी कि भाई ये गठबंधन बना था चार महीना पहले, एक टेम्परामेंट दिखा, एक मोमेंटम दिखा, सब लोगों का कोऑर्डिनेशन दिखा, मुंबई तक तो ये नजर ही आ रहा था।
लेकिन मोहब्बत मजबूत है हमारी।
ये जो बारी बारी छूटते जाते जा रहे हैं, बिखरते जा रहे हैं, कोई मजबूरी है, कोई दबाव है, ईडी, सीबीआई, क्या? क्योंकि अभी सम्राट चौधरी का भी बयान आ रहा है बिहार को लेकर, कह रहे हैं कि एक एक फाइल खोलेंगे, जो कह रहे हैं ना कि खेला होगा, एक एक फाइल खोलेंगे और हाथ में खिलौना दे देंगे। तो दबाव है, मजबूरी है, लैक ऑफ कॉन्शियसनेस है, लैक ऑफ प्रूडेंस है, है क्या ये?
ये आप ब्रैकेट्स कर रही हैं कि ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। मैं कह रहा हूँ ये सब है।
हम्म।
आप उसको अलग अलग करके उनको मजबूत कर रहे हैं, जबकि सब कुछ है इसमें। लेकिन बात यह मजबूरी क्या है? मजबूरी नहीं, मुझे लग रहा है इच्छा शक्ति नहीं है कि कोई इस तरह की विल हो, पॉलिटिकल विल हो कि हम सब लोग साथ मिलकर लड़ेंगे। पहले दिन से सात आठ महीने हो गए, हम लोग रोज़ सोचते रहे कि नहीं अगली वाली बैठक में ठीक से हो जाएगा। जो हमारे मित्र लोग हैं वो भी कह रहे थे नहीं वहाँ नहीं हुआ, दिल्ली में नहीं हुआ तो पटना में होगा, पटना में नहीं होगा तो बॉम्बे में होगा, कहीं ना कहीं तो होगा, लेकिन वो कहीं भी नहीं हुआ। और nitish kumar जी भी चले गए तो वो परसेप्शन के तौर पर कोलैप्स हुआ। हालांकि INDIA गठबंधन में कितना नुकसान होगा और nda को कितना फ़ायदा होगा, nda को फ़ायदा तो मुझे nitish kumar जी के आने से कोई नहीं लग रहा है।
ठीक है,
केवल भारतीय जनता पार्टी की सीटों में और nitish kumar की जो उनतालीस सीटें हैं, मुझे नहीं लगता कि बिहार में वो उनतालीस सीटें फिर से हासिल कर सकते हैं। बल्कि तेजस्वी जी को जो पंद्रह परसेंट वोट के साथ, सोलह परसेंट वोट के साथ पिछली बार ज़ीरो पर रहे थे, उनका खाता खुल सकता है।
खुल सकता है,
और जो nitish kumar जी को लेकर एक सामाजिक गुट में, ग्रुप में जो नाराजगी होगी, उसका फ़ायदा तेजस्वी जी को मिल सकता है, आरजेडी को मिल सकता है। तो INDIA गठबंधन की बजाय nda गठबंधन में बिहार में नुकसान हो सकता है nitish kumar जी की वजह से।
ठीक है।
भारतीय जनता पार्टी की सीटें कम होंगी, मुझे नहीं पता, हो भी सकता है एक दो कम हो जाए, लेकिन एक तो पहले ही वहां पर सीटों का शेयर कम हो जाएगा। जैसे बाईस से सत्रह पर आए थे भारतीय जनता पार्टी और वो jdu, तो अब वो मुझे लगता है सत्रह से भी कम हो जाएगी, क्योंकि आपको पासवान को शेयर देना, मांझी जी को शेयर देना, उपेंद्र कुशवाहा को शेयर देना, तो वो सब मिलकर उनके सहनी भी हैं।
jdu और भारतीय जनता पार्टी सत्रह सत्रह पर लड़े, मुकेश सहनी भी हैं।
और मुझे जो जानकारी दी गई कि सबको सीट दी जाए ताकि परसेप्शन में लगे कि ये ठीक है, लेकिन उम्मीदवार वो हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के ही हों, ये भी हो सकता है, लेकिन वो अलग चीज़ है, आज मैं उसके नहीं कर रहा।
हाँ, अच्छा विजय जी, एक और एक और ये भी संभावना है कि भाई congress के साथ आ गए सारे विपक्षी दल, वो जो एकदम स्वाभाविक गठबंधन के हिस्सेदार नहीं हो सकते, तृणमूल congress नहीं हो सकती, samajwadi party नहीं हो सकती, ये सारे नॉन नेचुरल अलायंस थे क्या?
हम्म, जी।
और यही बिखरने की भी वजह बन रही है, सबने ऑनर्स congress पर डाल दिया, congress जिम्मेदार है।
नहीं देखिए, गठबंधन में नॉन नेचुरल अलायंस ही होता है ना, नहीं तो फिर साथ वैसे ही चलते हैं, सब लोग अलग अलग होते हैं। हालांकि वो bjp के गठबंधन और congress के गठबंधन में ये फर्क है कि bjp के जिन पार्टियों से गठबंधन होता है उनका उनसे सीधा झगड़ा नहीं है। जहां जहां भी होता रहा, वो जनता दल के साथ भी हो, अकाली दल के साथ भी हो, उन्होंने उन जगहों पर गठबंधन किया जहां उनको कमजोरी दिखती है। तो वो भारतीय जनता पार्टी अपनी बाईस में से पाँच सीटें और ज़्यादा दे देते हैं jdu को, अकाली दल को हमेशा बड़ा भाई मानते रहे, शिवसेना को बड़ा भाई मानते रहे। लेकिन यहाँ पर अलायंस को तो ये समझना ही चाहिए कि वो सब एक विचारधारा के लोग नहीं हैं, वो सब का दुश्मन एक है। अब दुश्मन एक है तो उसके लिए आपको मिलकर लड़ाई लड़नी है, क्या आप इसके लिए तैयार हैं?
और वो इच्छा शक्ति में कमी है,
वो इच्छा शक्ति नहीं है और उसको लीड करने वाला भी कोई नहीं है। इतने समय जो संयोजक की लड़ाई, nitish kumar जी की लड़ाई वो होती रही, nitish kumar जी किस मजबूरी से गए नहीं गए वो मुझे नहीं पता, लेकिन कहाँ आपने मौका दिया। यदि आप nitish kumar जी को संयोजक बना देते तो उन पर एक मोरल रेस्पॉन्सिबिलिटी होती, दबाव होता कि वो वहां पर हो, या फिर congress इसको पूरी लड़ाई को लड़ लेती कि आज भी खड़ी हो जाए।
नैतिक दबाव होता,
अब मैं बार बार बात कर रहा हूं इस बात की, जिस पे माफ़ कीजिएगा, कि INDIA गठबंधन के क्षेत्रीय दल जो है ना, वो अपनी ताकत, अपनी परफॉर्मेंस मोटे तौर पर बरकरार रखेंगे। हो सकता है बढ़ भी जाए, ममता जी की भी कुछ सीट बढ़ जाए, लेकिन
congress.
congress जो ममता जी कहती हैं उसको सच मान लीजिए, जो अखिलेश जी कहते हैं उसको सच मान लीजिए, मेरी बात मत मान लीजिए।
हम्म।
तो क्या congress अपनी सीटों को बढ़ा सकती है?
तो ये तो फंस गई ना फिर लड़ाई।
मैं कम भी नहीं कह रहा, बढ़ा सकती है क्या?
हाँ।
तो बढ़ाएंगे नहीं तो फिर उसी नंबर पर पहुंच जाएंगे।
तो फंसी हुई लड़ाई दिख रही है क्या सर?
एक
मैं लौट रही हूं समीर चौगांवकर, फिर क्या ये लड़ाई फंस गई?
नहीं।
क्योंकि 208 सीटें तो हाथ से फिर निकल गई। वो 208 जहां congress को फाइट करनी थी, congress रिवाइवल और सर्वाइवल के मोड से अभी बाहर आ नहीं पा रही। INDIA गठबंधन के सहारे जो उम्मीद है 2024 में वो कोलैप्स दिख रही है और congress भी कोलैप्स दिख रही है।